दोस्तों अभी अभी जो है बड़ी अपडेट निकल के आ रही है BPSC TRE 2 का जो है OMR sheet जो है अपलोड कर दिया गया है। जो आप एग्जाम सेंटर पे गोला करके आए थे ओएमआर कॉपी, वो जो है आप अब डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छे से मिला सकते हैं आंसर की के साथ। तो यहाँ पे देखेंगे आपको लॉगिन करके ही डाउनलोड ओएमआर का सेक्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करके डाउनलोड करेंगे। चलिए अब आपको शुरू से बताते हैं कि कैसे आपको जो है OMR sheet download करनी है। इसके लिए फ्रेंड्स आना होगा बीपीएससी की वेबसाइट पे और यहाँ पे Result, आंसर की सबका आ गया है। तो आप आंसर की पहले डाउनलोड कर लीजिएगा। मिलाने के लिए भी मैं तरीका यहाँ पे बताऊंगा कैसे आप मिलाएंगे। और यहाँ पे देखेंगे तो ऑनलाइन अप्लाई का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है बीपीएससी ऑनलाइन एप्लीकेशन, ओके करेंगे। या आपको दूसरे वेबसाइट पर रीडायरेक्ट करेगा। अब यहाँ पे आप जो है अपना user name, password, captcha code भर के जो है आप यहाँ लॉग इन करेंगे। जैसे आप लॉग इन करेंगे आपका जो है डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखेंगे आपकी जानकारी शो होती है। यहाँ पे देखेंगे तो राइट हैंड साइड में आपको जो है डाउनलोड ओएमआर का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप मोबाइल से चेक कर रहे हैं तो मोबाइल से भी आपको शो करेगा। तो यहाँ पे आप लॉग इन करिए और डाउनलोड ओएमआर का ऑप्शन मिलेगा। डाउनलोड ओएमआर के नीचे आपको बटन मिलेगा क्लिक here to download, आप इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे लोडिंग लेगा, थोड़ी देर वेट करेंगे। यहाँ पे देखेंगे तो आपका यहाँ पे जो है एक पीडीएफ का इस तरह से आइकन बनेगा, डाउनलोड ओएमआर, इस पे क्लिक करेंगे। आपका OMR sheet जो है आपके मोबाइल में या कंप्यूटर से डाउनलोड करें तो कंप्यूटर में जो है डाउनलोड हो जाएगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो कभी-कभी एरर भी आ रहा है आपको, सर्वर एरर इन एप्लीकेशन, तो आप एक बार रीट्राई करते रहेंगे, यहाँ से रीलोड करेंगे पेज को और रीट्राई करते रहेंगे, आपका OMR sheet जो है इजीली यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। अब आपको OMR sheet मिल गया, अब आपको जो है आंसर की मिल गया। अब आप मैच कर लीजिए कि एक्चुअल में कितना नंबर मेरे को आ रहा है। तो आप यहाँ से आंसर की को देख लेंगे, आप कौन से विषय के लिए फॉर्म भरे थे और जो भी विषय के लिए, जिस भी क्लास के लिए फॉर्म भरे थे उसका आंसर की डाउनलोड करिए, जो इस प्रकार से आंसर की है। और जो आपने गोला किया हुआ है सीरीज वाइज होगा, सबका सीरीज ए का है, नीचे आएंगे तो और जो भी सीरीज होगा आपको मिल जाएगा। और उस हिसाब से क्या करेंगे आप मैच कर लेंगे कि आपका जो है कितना आंसर सही हो रहा है। मानते हैं कि आपका Result नहीं बना, लेकिन आप अपने आप को एनालिटिक तो कर पाएंगे ना, एनालिसिस की हम जो है कितना सही किया है एक्चुअल में, हमको और मेहनत करने की आवश्यकता है, क्योंकि जस्ट अगस्त में फिर से वैकेंसी आने वाली है बिहार टीचर की पचास हजार के आसपास। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये जो है ना शिक्षा जो विभाग के आपके सचिव हैं उनके द्वारा, के के पाठक के द्वारा बोला गया है कि हर साल जो है बीपीएससी की शिक्षक भर्ती बहाली निकालेगा, हर साल पचास हजार शिक्षक जो है बहाल करे जाएंगे। तो आप लोग तैयारी करिए, इस बार नहीं हुआ बेटर फॉर नेक्स्ट टाइम, आप तैयारी करिए और इस तरह से आप जो है OMR sheet के साथ साथ अपना जो है आंसर की को मिलाएंगे। तो I hope friends आप लोग समझे होंगे कि OMR sheet आपको कैसे डाउनलोड करना है और कैसे आपको मैच करना है आंसर की के साथ। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। अगर डाउनलोड करने में प्रॉब्लम हो रही है तो थोड़ा देर वेट कर लीजिए और रीट्राई करते रहिए। यहाँ पे डाउनलोड ओएमआर का ऑप्शन मिलेगा आपको जो है, इस तरह से सर्वर एरर आएगा तो आप इसे रीलोड करते रहिए। थोड़ी देर बाद जो है डाउनलोड हो ही जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आ चुका है। क्योंकि देखिए सर्वर एरर क्यों आता है, बहुत सारे लोग एक साथ जब पोर्टल पे लॉगिन करते हैं और जब डाउनलोड करने की कोशिश करते हैं तो ऐसा एरर देखने को मिलता है। तो आप लोग रीट्राई करते रहिए, कभी ना कभी आपका हो जाएगा। तो I hope आप लोग समझे होंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।